नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की तमाम बेहद बड़ी खबरें सामने निकल के आ रही हैं, जहां पर एक एक करके सभी मुख्य समाचार आप तक आगे इस वीडियो में पहुंचाएंगे। दोस्तों, जहां पर खबरों में बात होगी, rahul gandhi पहुंचे गुजरात और भरी है हुंकार, हराएंगे भाजपा की सरकार को, उखाड़ फेंकेंगे गुजरात से। जानेंगे दोस्तों क्या कुछ rahul gandhi ने कहा है, भाजपा नेताओं में हड़कंप। और इसके साथ ही दोस्तों आप लोगों को यहां पर खबर में बताएंगे कि 2027 में नरेंद्र modi हो सकते हैं राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार, बड़ा दावा सामने निकल के आया है। जी हां दोस्तों, जानेंगे क्या कुछ अपडेट है। और वहीं संसद के सत्र को लेकर के अपडेट आ चुकी है। एक बार फिर से संसद का सत्र शुरू होने जा रहा है, बजट होगा पेश। एक एक करके हर खबर आप तक विस्तार से पहुंचाएंगे दोस्तों, लगातार बने रहिएगा। एलओपी rahul gandhi बड़ा कदम उठाने जा रहे हैं, आप लोगों के लिए जानना जरूरी है। दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी खुले तौर पर एलओपी rahul gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय संविधान जरूर ही कमेंट कीजिएगा। दोस्तों पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें। दोस्तों बेहद ही बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, rahul gandhi का मिशन गुजरात फतेह है। rahul gandhi आज गुजरात के दौरे पर रहे। अब गुजरात में कांग्रेस पार्टी को जिंदा और जिताने का टारगेट rahul gandhi ने लिया है। वो लगातार बोल रहे हैं अगले चुनाव में यहां इंडिया गठबंधन जीतने जा रहा है। जल्द एक वरिष्ठ नेता को यहां की कमान दे दी जाएगी और खुद rahul gandhi सीधे भी नजर रखेंगे। बताते चले, rahul gandhi ने यहां पर बोला है, जैसे बीजेपी वालों ने हमारा ऑफिस तोड़ा है वैसे ही हम इनकी सरकार तोड़ देंगे। rahul gandhi ने आगे हुंकार भरते हुए कहा है कि जैसे हमने भाजपाइयों को अयोध्या में हराया है और अब गुजरात में भी हराएंगे, ये इंडिया गठबंधन ने ठान लिया है। भाजपा की हार होने जा रही है गुजरात के अंदर। इतना ही नहीं, rahul gandhi ने आगे कहा, modi जी अगर आपका भगवान से सीधा कनेक्शन है तो आप अयोध्या आखिर कैसे हार गए। अयोध्या में 3 बार सर्वे कराया गया, लेकिन सर्वे वालों ने कहा कि अगर नरेंद्र modi अयोध्या से चुनाव लड़ेंगे तो हार जाएंगे और उनका राजनीतिक करियर खत्म हो जाएगा, इसलिए नरेंद्र modi वाराणसी से चुनाव लड़े, लेकिन वहां से भी वे बचकर के ही निकले हैं। ये यहां पर नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi ने गुजरात में बीजेपी को जमकर के घेरा है। दोस्तों इतना ही नहीं, आप लोगों को बताते चले, rahul gandhi ने अहमदाबाद में कहा कि अभय मुद्रा ही कांग्रेस पार्टी का चिन्ह है, आपको यह चिन्ह हर धर्म में देखने को मिलेगा। इस चिन्ह का मतलब होता है डरो मत डराओ मत। ये यहां पर कहना है नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi का, यानी कि rahul gandhi ने साफ तौर पर भाजपाइयों को संदेश दे दिया है, जैसे उन्होंने कांग्रेस पार्टी के ऑफिस को तोड़ा है वैसे ही हम इनकी सरकार तोड़ देंगे। ये यहां पर rahul gandhi ने हुंकार भरी है। दोस्तों अगर आप लोग भी rahul gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक करके अपना समर्थन दर्ज करवाइएगा दोस्तों। इसके साथ ही एक चौंकाने वाली खबर सामने निकल के आ रही है, नरेंद्र मोदी 2027 में होंगे एनडीए के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार, कांग्रेस के पूर्व सांसद का बड़ा दावा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के कांग्रेस के पूर्व सांसद कुमार केतकर ने एक बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी 2027 में एनडीए के राष्ट्रपति उम्मीदवार होंगे। कांग्रेस के पूर्व सांसद ने यह दावा एनसीपी शरद पवार गुट के सांसद अमोल कोल्हे की किताब विमोचन समारोह में किया है। इस दौरान यहाँ पर पूर्व सांसद ने कहा है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का कार्यकाल 2027 में खत्म होगा। उस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोलेंगे कि अब मैं राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार हूं, मैं राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ रहा हूं। राष्ट्रपति के चुनाव में वोटों की गिनती का तरीका बिल्कुल ही अलग होता है। इस पूरी खबर पर दोस्तों सोशल मीडिया के यूजर्स का कहना है कि भाजपा के लिए अब राष्ट्रपति का चुनाव इतना आसान नहीं रहने वाला है 27 में, क्योंकि इंडिया गठबंधन के सांसदों की संख्या भी बढ़ी है और कई राज्यों के अंदर भाजपा चुनाव भी हारने जा रही है, यानी कि सत्ता से बेदखल होने जा रही है और 27 में भी यूपी के अंदर से भाजपा की करारी हार होने जा रही है। इसलिए भाजपा अगला राष्ट्रपति का चुनाव बेहद ही मुश्किल है कि जीत पाए। ये पद यहाँ पर इंडिया गठबंधन के पास में जा सकता है। ये खबर सामने निकल के आई है दोस्तों। आप लोगों की क्या कुछ राय है इस अपडेट को लेकर के बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। इसके साथ ही दोस्तों एक और अपडेट आप लोगों को यहाँ पर बताते चलें, 22 जुलाई से 12 अगस्त तक चलेगा संसद का बजट सत्र। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, एनडी गठबंधन की सरकार यहां पर पूर्ण बजट पेश करने के लिए 22 जुलाई से 12 अगस्त तक यहां पर एक संसद का सत्र बुला रही है और 23 जुलाई को पेश होगा केंद्रीय बजट। ये यहां पर देख सकते हैं कि एक बार फिर से राहुल गांधी के नेतृत्व में इंडिया गठबंधन घेरता हुआ नजर आएगा केंद्र की एनडी गठबंधन की सरकार को। इसके साथ ही नेता विपक्ष राहुल गांधी लेने जा रहे हैं एक बड़ा फैसला। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी लगातार मणिपुर के मुद्दे को संसद के अंदर और संसद के बाहर भी उठाते रहे हैं और केंद्र की सरकार को घेरते रहे हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी के मुंह से एक बार भी मणिपुर का जिक्र तक नहीं होता है। इसी मुद्दे पर एक बार फिर से राहुल गांधी आक्रामक होने जा रहे हैं। जानकारी के लिए बताते चलें कि राहुल गांधी 8 जुलाई को मणिपुर जाकर के पीड़ितों और पार्टी के नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। ये यहाँ पर सूत्रों ने बड़ा दावा किया है दोस्तों। लगातार राहुल गांधी एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। नेता विपक्ष बनने के बाद में हर एक मुद्दे को राहुल गांधी जोर शोर तरीके से उठा रहे हैं, जिसके बाद में उनकी लोकप्रियता में इस कदर का इजाफा हो रहा है कि नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता दिन पर दिन गिरती जा रही है और राहुल गांधी उनके मुकाबले काफी मजबूत होते जा रहे हैं। यह सरकार ज्यादा दिन नहीं चलेगी। लालू यादव के बयान का संजय राउत ने समर्थन कर दिया है। बोले, माहौल पूरी तरह से राहुल गांधी के पक्ष में हो चुका है। जी हां दोस्तों, बताते चलें, आरजेडी के अध्यक्ष लालू यादव ने भाजपा नीत एनडीए पर जमकर के निशाना साधा। उन्होंने दावा किया कि पीएम मोदी के नेतृत्व वाली सरकार बहुत ही कमजोर है, इस साल अगस्त तक ही यह सरकार चलेगी। लालू यादव के इस दावे पर शिवसेना यूबीटी के नेता संजय राउत ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने लालू यादव के बयान का समर्थन करते हुए कहा है कि माहौल अभी भी राहुल गांधी के पक्ष में है, उनकी लोकप्रियता दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। संजय राउत ने कहा है कि यह सरकार ज़्यादा दिन नहीं चलेगी। मैंने पहले भी यह कहा है, देश में जिस तरह से घटनाएं हो रही हैं उससे चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार के मन में यह बात बैठ गई है कि नरेंद्र मोदी की सरकार बैसाखी के सहारे चल रही है, यह सरकार ज़्यादा दिन नहीं चलेगी। लालू यादव ने जो कहा है बिल्कुल ही सही कहा है। ये यहाँ पर बयान आया है उद्धव ठाकरे की पार्टी के नेता संजय राउत की तरफ से। दोस्तों, आप लोग यहां पर लालू यादव और संजय राउत के बयान से दोस्तों सहमत हैं या नहीं, कमेंट बॉक्स में हाँ या ना में अपनी महत्वपूर्ण राय भी जरूर ही बता सकते हैं। इसके साथ ही एक और अपडेट आ रही है, उत्तर प्रदेश में कई सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन का सीधा मुकाबला भाजपा से होगा। और वहीं इस बीच अयोध्या के सांसद अवधेश प्रसाद का बड़ा बयान आया है उपचुनाव को लेकर के। अवधेश प्रसाद बोले, सपा चुनाव के लिए हमेशा ही तैयार है, पार्टी के कार्यकर्ता हमेशा काम करते रहते हैं, मिल्कीपुर सीट बरकरार रहेगी, हम इस सीट को प्रचंड वोटों से जीतेंगे, जो भी मिल्कीपुर से लड़ेगा मेरा समर्थन उसको रहेगा, मिल्कीपुर में ऐतिहासिक जीत होगी, जो भी प्रत्याशी बनेगा, ये यहाँ पर कहना है अवधेश प्रसाद का। इस समय की दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार सामने निकल के आए जो हमने आप लोगों तक दोस्तों पहुंचाए। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को अपने दोस्तों में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।